इसको कैसे देखे यह जो कल जो हरकत हुई इसकी पूरी जिम्हदारी आसाम बॉर्डर पॉलिस के अपर आती है क्योंकि आसाम बॉर्डर पॉलिस बहुती बायस्ट और रैंडमली किसी को भी पिक कर लेके उनको डिकलियर करती कि यह फॉर्णर्स हैं और फिर फॉर्णर्स ट्राइबॉनल में केस जाता और फॉर्णर्स ट्राइबॉनल का भी जो तरीखा जो है वो बड़ा एक्स्क्लूजिर्यरी है और तीसरी बात यह है कि सेक्शन नाइन आफ जो आफ फॉर्णर्स का अक्ट है उसमें बॉर्डन आफ प्रूफ जिन पे आर्बिटर्स पे लगा जाता कि यह भारत के नागरि है इसके बारे में आप थोड़े दिन पहले रहीम अली का केस वाता सुप्रीम कोर्ट में जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि यह यह पूरा प्रॉसेस ग्रॉस इंजस्टिस है और इसलिए यह आसाम की बॉर्डर पॉलिस और फिर वहां का जो फॉर्णर्स फैमिली में अगर पूरे होना एक को बोलते और फिर एक जगा पर इन अठावीस लोगों को जमा करना वहां पर और जमा करके एक तमाशा करना और उनकी चीफ पुकार की आवाजें जो सब को फिकरमन्द और परिशान कर रही है और आखरी बात यह है कि गवर्मेंट आफ इ जर्था सब्सक्राइब करेंगे जो स्टेट्स जीसा तेलंगाना है या पर तेलंगाना के संबली में एक रिजुलूशन पास हुआ assembly minaremas के census होगा अमरे NPR NRC नहीं होगा मगर moody ये चाहते के September जो census होगा तो NPR NRC के साथ कराये जाए अब जब NPR NRC होगा तो यही नजारे पुरे मुल्क में नजार आएंगे हम खुदा नाखास्ता लेगल आस्पेक्ट को consider करते हुए इन लोगों को बताया गया है कि ये बॉर्डर नजा नहीं वो सही है मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि section 9 जो है वो burden of proof किसी पे भी आप इल्जाम लगा दो कि इनों भारत के नहीं है उनके पराता दूसरा है कि आसाम की जो बॉर्डर पॉलिस है रैंडमली किसी को भी उठा सकते है और उनको बोलते के इनों citizen नहीं है और फिर 2017 में यही tribunal के members को renew नहीं करे government वो जवाब दाखिल करी है बोलकर के वो लोग काम सही नहीं कर रहे है काम सही नहीं कर रहे है मतलब क्या है कि ज़्यादा लोग को आप लोग डिकलियर नहीं कर रहे है कि यह intensity दर नहीं है तो यह पूरा प्रॉसेस आर्बिट्री है और रिसंटली मैं आपको एक्जामपल दे रहा हूँ रहीम अली का केस है सुप्रीम कोर्ट में जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ग्रॉस इंजस्टिस है पुरा जो इनका तरीखेकार है और वो विचारा मर गया जब जज्ज्मेंट आया तो यह बड़ा ही अच्छा इनको आप लिग जाके डिटेंशन में रखेंगे डिटेंशन में जब रखेंगे दो साल रखेंगे उनको महाँ पर आप डिपॉर्ट भी नहीं कर सकते ना पंगलादेश को चलिए डिपॉर्ट करके दिखाएं बंगलादेश को पंगलादेश नहीं डिपॉर्ट बंगलादेश एक्सप्ट ही नहीं करता है इन लोगों को आप ये क्यों नहीं बोल रहे हैं कि मारने वाले ये बोल रहे हैं कि हमसे गलती हो गई हमने अपने एक ब्रहमन समाच के बच्चे गोली मार दी या पुरा बोलो ना क्यों आप डर क्यों हो राप को ये इसलिए किसी शायर ने बड़ा सही कहा था कि लगेगी आग तो आएंगे सब घर जद में यहां पर हमारा मकान थोड़ी है अब अफसोस की बात ये है कि उन जालिमों को एक मासूम बच्चे की जान लेने के बाद कह रह होगी हम एक ब्राहमन को गोली मार दिये अरे तुम्हें एक इंसान को मार रहे भाई उनने ब्राहमन हो हिंदू हो मुसल्मान हो उनने इंसान है ये लोगों को ये जो सोकॉल गायर अक्षक हैं ये राक्षस हैं इनको हर्याना की सरकार ओपन छूट दे चूट दे चुट दे और कैसा वो किसी को रैंडमली कैसा रोक रहे हो लोग रोट पे रोक रहे हो बच्चा ने रोका निकल गया गुली चला गी उपर उसके अपर एक माँ अपने एक भाई एक घर में एक बच्चा की मौत हो गई चाहिए वो किसी मजब का हो तो यह हर्याना सरकार जो है इस तरह के राक्षेस्तों को प्रमोट कर रही है इनको वेपेंस दे रही है और उनको रोड पे खड़ा कर रही है क्या पॉलिस क्या अपना इनका अपनी डूटिस क्या पॉलिस रहना इनको दे चुकी है क्या दो बच्चों का जो जिन्दा जला दिया गया था राजिस्थान के उसके बहुत भी बाउजूद भी हो लो इन तमाम विजिलांटीज को खानून अपने हाथ में लेने दे और जान जाने चलिया रही है लोगों की मैं डीजीपी साथ टेलेंगाना डीजीपी से बात किया हूँ और कल जैनूर में एक लेडी के ओपर कुछ हमला हुआ मॉलेस्टेशन हुआ ये न्यूज मेरे पास है वो सही है नहीं है वो बाद में मालू होगा पिर ये भी मालू हुआ कि एक आटो ड्रेवर को एरेस्पी करे जेल को भीजा दिये आज जो मेरे पास न्यूज है कि एक मस्जिद के ओपर वहां पर कुछ कोशिश की गई मैं वीड की अपील कर रहे हैं हम तेलंगाना की सरकार से अपील कर रहे हैं कि किसी को भी खानून अपने हाथ में लेने की जादत नहीं देनी चाहिए और जो भी वाइलेंस में इंडल्ज कर रहा है उनको पूरों को पकंडने की जरूरत है ऐसा नहीं हो सकता कि जो चाहे किसी के दिल म है रूल आफ लॉग के सुप्रेमिस हुने चाहिए ऐसा नहीं हो सकता है कि कोई मौब आए और जो चाहिक मनमानी कर ले तो मुझे अम्मीद है क्योंकि डी जी पी मुझे अशौर किया है और हम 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 उम्मीद करते हैं कि वहां के स्पी जो आसिफ अबाद के स्पी है वो फौरण हालाद को नॉर्मलाइज करेंगे और जो कोई भी इस वाइलेंस में इन्वाल्व है उनको पोरों को इमिरेटली अरस करके उनको जेल को बिजाए जाए जाएगा और कोर्ट से उनको सजा दिला ही जाएगी इसालाए जाते है कि वाएगीज करेंगेंस म压नाे कि अड़imi जाएगीज के लिग्राग सेईवा जाएगीज करेंशा सेँपक वे वाएगीज करेंशित है एूसर पैश्न हारस को नदिएन बा depends uh वर मिवने हैं ऑाwn ई वर मिवने है पो इतिता है जा है